दोस्तों, अगर आप PF के मेंबर हैं तो पिछले एक महीनों से Claim Under Process की समस्या बहुत ज़्यादा बनी हुई है। साथ में ही सबमिट एट पोर्टल की समस्या, इसके साथ में PF पासबुक की समस्या, तो इतनी सारी समस्या जो आपको आ रही थी उसमें मैं समय-समय पे आपको वीडियोस देता आ रहा था, जहां पे मैं ट्रांसफ़र के बारे में भी बता रहा था, अंडर प्रोसेस के बारे में भी बता रहा था और पेंडिंग एट पोर्टल भी बता रहा था। तो यहाँ पे जो मेरी बातें थी उस चीज़ को एक न्यूज़ आर्टिकल ने कंफर्म किया है। इस न्यूज़ आर्टिकल को हम पढ़ेंगे, उससे पहले मेरा पाँच दिन पहले का एक बार वीडियो देख लीजिए, जहां पे मैंने आपको यही बताया है कि मेरे ओपिनियन में, मतलब मैंने ऐसा कोई न्यूज़ नहीं देखा था जब मैंने ये वीडियो बनाई थी। तो आप पहले ये सुन लीजिए कि मैंने यहाँ क्या कहा है।
ये एक कमी नज़र आ रही है PF ऑफिस के सिस्टम में ऐसी कोई कमी है जिसकी वजह से वो आपका फॉर्म पास नहीं कर पा रहे हैं। और यहाँ पे।
तो दोस्तों, मैंने साफ-साफ बताया था कि PF ऑफिस के सिस्टम में कोई कमी है जिसकी वजह से अधिकारी चाहते हुए भी आपका फॉर्म पास नहीं कर पा रहे हैं। तो यही चीज़ यहाँ पे न्यूज़ के माध्यम से निकल के आई है, जहाँ पे PF के कर्मचारियों ने, मतलब मान लो कि PF एक संस्था है, उस संस्था के अंदर मान लो कि पचास हज़ार कर्मचारी हैं, उन पचास हज़ार कर्मचारियों ने एक यूनियन बनाई हुई है। यहाँ पे जो न्यूज़ निकल के आई है वो epfo वालों ने लेटर नहीं लिखा है, उनके जो कर्मचारियों हैं, उनके जो कर्मचारी हैं ना, उन्होंने लेटर लिखा है केंद्र सरकार को, जहां पे केंद्र सरकार को कह रहे हैं कि साहब आपने जो हमें IT system दिया है, जहां से हम फॉर्म लोगों के पास करते हैं, वो सिस्टम अभी इस तरह से काम कर रहा है जिसकी वजह से हम लोगों का फॉर्म पास नहीं कर पा रहे हैं। तो अगर मैं यहाँ आपको साफ-साफ सब पढ़ के दिखाऊं तो यहाँ पे ये कहते हैं कि सीनियर अधिकारी ने कहा है कि हमने पहले क्लेम सेटलमेंट के लिए तीस दिन का समय होता था, लेकिन अब सिर्फ बीस दिन का वक्त होता है। तो यहाँ जो सिटीजन चार्टर की बात की जा रही है, मैंने अपनी वीडियोस में सिटीजन चार्टर हर बार रेफर किया है। मैंने बताया है कि कानून कहता है कि आपका क्लेम बीस दिन के अंदर पास हो जाना चाहिए, लेकिन असलियत में बीस दिन में पास होता है या नहीं होता है वो आपको भली भांति पता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हालांकि ये दावा तो करते हैं कि हम तो फॉर्म तीन दिन के अंदर पास कर देते हैं, लेकिन कानून के अंदर जो टाइम लिखी हुई है, मतलब उससे ऊपर तो किसी हाल में नहीं जाना चाहिए, वो बीस दिन की तारीख लिखी हुई है। और अभी क्या हो रहा है, अभी अक्टूबर महीने के अंदर बीस दिन तो छोड़ो, तीस दिन, पैंतीस दिन, चालीस दिन भी हो गए हैं, लोगों के Claim Under Process हो रहे हैं। तो इसी दबाव को PF अधिकारियों ने कहा है कि भाई साहब हमारे ऊपर आरोप लगाए जा रहे हैं कि हम लोग क्लेम लेट से पास कर रहे हैं, या हमारे ऊपर आरोप लगाए जा रहे हैं कि हम जो है रिजेक्ट कर देते हैं, लेकिन ये सारी जो कमी है ये सिस्टम की है, जहां पे लिखा जा रहा है कि वहीं IT system में दिक्कत की वजह से मैनुअल जानकारी अपडेट करनी पड़ रही है। अधिकारियों को कहना है कि पुरानी IT system देरी के जिम्मेदार हैं। तो जैसा मैंने अपने ओपिनियन में बताया था कि देखो यहाँ पे कोई भी अधिकारी अपने सिस्टम पे पेंडिंग काम नहीं रखना चाहता। मैं कई बार PF ऑफिस जा चुका हूँ, यहाँ पे PF के जो अधिकारी होते हैं वो प्राउडली कहते हैं कि भाई हमारे यहाँ जो है मैं आज का सारा काम क्लियर करके जा रहा हूँ, तो उनको एक गर्व होता है कि हाँ हमारे पास में कोई पेंडिंग नहीं है। तो यहाँ पे 99% जो अधिकारी हैं वो कभी नहीं चाहेंगे कि आपका Claim under Process में रहे, वो हमेशा ये चाहेंगे कि ऑटोमेट हो जाए। तो यहाँ पे सिस्टम की कमी की वजह से आप लोगों का Claim under Process है। और ये जो लेटर लिखा गया है आप देख सकते हैं, सरकार को लिखा था पत्र, तो ये जो पत्र लिखा गया है वो epfo ने नहीं लिखा है, ये जो इनका जो यूनियन होती है ना, कर्मचारियों का यूनियन होती है, उन्होंने लिखा। और उन्होंने क्यों लिखा तो इसके बारे में ऊपर लिखा गया है कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के एक अधिकारी ने कहा है कि काम का दबाव बढ़ गया है क्योंकि सॉफ्टवेयर अपडेशन के कारण कई तरह की दिक्कतें आ रही हैं, जिस कारण मैनुअल काम करना पड़ रहा है। ऐसे में अधिकारियों पे काम का दबाव पहले से ज्यादा हुआ है और क्लेम सेटलमेंट को लेके देरी हो रही है। ठीक है, तो क्लियर कट यहाँ बताया गया है। तो यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि PF अधिकारी खुद लाचार होके केंद्र सरकार को लेटर लिख रहे हैं। और यहाँ पे अगर आपका भी अंडर प्रोसेस में है तो मेरे भी बहुत सारे कस्टमर्स का अंडर प्रोसेस है, मैंने उनके आगे हाथ जोड़ लिया है, मैंने कहा है भाई साहब यहाँ पे सिस्टम की कमी चल रही है, अब ये दो दिन में होगा, चार दिन में होगा, दस दिन में होगा, कुछ नहीं पता। तो मैंने अपने तरफ से सबको कम्युनिकेट कर दिया है कि अभी जो सिस्टम की कमी चल रही है वो एक लॉन्ग टर्म कमी है, मतलब अभी उसमें और कितना टाइम लगेगा वो हम कह नहीं सकते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि यहाँ पे ये जो PF पासबुक की वेबसाइट लॉन्च हुई थी तो इसके बारे में मैं लगातार क्रिटिसाइज करता आ रहा हूँ। मैंने कई बार बताया है कि ये जो वेबसाइट है मुझे लगता है रिश्वत दे के बनाई गई है, क्योंकि यहाँ पे इतना ज़्यादा यहाँ पे ग्राफिक्स डाले गए हैं जिसकी कोई ज़रूरत नहीं थी। ग्राफिक्स के नाम पे यहाँ अननेसेसरी सिस्टम का लोड बढ़ा दिया गया है। तो कृपया करके मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आपका Claim under Process चल रहा है तो आप यहाँ पे वेट कर सकते हैं। अगर आपने किसी को ऐसा मतलब कमिटमेंट कर रखा है कि भाई साहब हमारे तो पैसे हफ्ते भर में आ जाएंगे, तो फिलहाल के लिए अभी भूल जाइए। अभी यहाँ पे फेस्टिवल सीजन चल रहा है, अभी यहाँ पे PF अधिकारियों की भी छुट्टियाँ होती हैं, तो यहाँ पे आप मान के चलिए कि आने वाले हफ्ते भर के अंदर भी आपका काम होना थोड़ा सा मुश्किल है। हो सकता है कि यहाँ जो सॉफ्टवेयर अपडेट ला रहे हैं कुछ इस तरह का सिस्टम ले आए जहाँ पे आपका जो क्लेम है वो जल्दी सेटल हो जाए। सारी कहानी यहाँ पे जल्दी सेटलमेंट की है। ऑटोमेशन अगर ले आते हैं कि आपका अगर बैलेंस है तो आपका ऑटोमेटिक सेटल हो जाए, अगर ऐसा हो जाएगा ना तो मैं बता रहा हूँ पचास परसेंट जो PF अधिकारी हैं वो फ्री हो जाएंगे, फिर वो अच्छे से काम कर पाएंगे। अभी PF अधिकारी जो है नाइन्टी परसेंट जो काम करते हैं वो यही करते हैं कि क्लेम सेटल कर दिया, ट्रांसफर कर दिया और उसके बाद मान लो उसका और कोई सेटलमेंट होना है तो यही काम करते रहते हैं, जबकि ये काम हंड्रेड परसेंट ऑटोमेशन में होना चाहिए। तो ये मेरा एक सजेशन है, ये मेरी एक रिक्वेस्ट है कि PF ऑफिस अगर आप नया सॉफ्टवेयर बना रहे हैं तो कृपया करके उसमें ये प्रोविजन ज़रूर इंप्लीमेंट कीजिए। सबसे पहला प्रोविजन ये इंप्लीमेंट होना चाहिए कि जो ट्रांसफर का अभी आप करते हो one ID to another ID, employer के पास रिक्वेस्ट जाती है, उसको आप बंद कीजिए।
उसके लिए ज़रूरी नहीं है। जब दोनों ही संस्था आपकी है तो एक संस्था से दूसरे संस्था में जाने का प्रोसेस जो है वो एम्प्लॉयर एम्प्लॉय जो है वो सेल्फ रिक्वेस्ट कर दे और वो सेल्फ रिक्वेस्ट करके आपके पास जो है वो ऑटोमेटिक सिस्टम हो जाए। अभी जो ट्रांसफ़र करने में टाइम लगता है वो एक महीने से दो महीने का टाइम लगता है, जो कि बहुत ज़्यादा अनवांटेड टाइम है। और यहाँ पे आगे चल के ये सब्जेक्ट टू वेरिफिकेशन भी हो जाता है, जिसको भी PF अधिकारी को मैनुअली करना पड़ता है। तो क्यों अननेसेसरी उसका काम बढ़ा रहे हो? अगर अधिकारी को फ्री रखोगे तभी तो वो जो प्रोडक्टिव काम है वो कर पाएगा। ये जो है ट्रांसफर में ओके ओके ओके, इसी काम के लिए आपने उसको इतना मतलब इतनी तनख्वाह देते हो क्या? PF अधिकारी को अगर लाखों रुपए की तनख्वाह मिलती है साल की, तो कम से कम उससे कोई प्रोडक्टिव काम कराओ। ये क्या अनप्रोडक्टिव काम कराते हो कि सब्जेक्ट टू वेरिफिकेशन होगा फिर वो उसको क्लिक क्लिक कर देगा तो हो जाएगा। मैंने यहाँ पे देखा हुआ है उनको जो है ना, यहाँ पे आप अनप्रोडक्टिव काम से हटाइए, जो चीज़ें ऑटोमेशन में हो सकती है वो ऑटोमेशन में कर दीजिए। जैसा कि यहाँ पे मैंने बताया सबसे बड़ी प्रॉब्लम ट्रांसफर की है। उसके बाद अगर आपको क्लेम सेटलमेंट करना है, अगर पर्सन मान लो एक बार आपने वेरीफाई कर लिया, एक बार आपने वेरीफाई कर लिया कि हाँ चलो ये बैंक ठीक है, और अगर सिमिलर बैंक में आता है तो नेक्स्ट क्लेम तो आप ऑटोमेशन में कर दो, या फिर आप जो एम्प्लॉय हैं, जो आपके कर्मचारी हैं PF कर्मचारी, अगर वो भी क्लेम पास कर रहे हैं तो वन क्लिक में सेटलमेंट करो ना। मैंने देखा है यार बेचारों को चार पांच बार तो उसको क्लिक करना पड़ता है, यहाँ से विंडो खुलेगी, वहां से वो केवाईसी की वैल्यू पुट करेंगे, मतलब वो मैच करते रहते हैं, पॉपअप स्क्रीन पॉप होती रहेगी, अच्छा इसका नाम क्या है, केवाईसी में नाम क्या है, अच्छा वहाँ प्रोफाइल में फादर नेम क्या है, अच्छा इसका बैलेंस कितना है, अच्छा ये इतना कितना है। अरे महाराज ऐसा क्यों करते हो यार, आप 2023 के अंदर चल रहे हो और अभी भी आपका सिस्टम जो है वो 70 साल पुराने सिस्टम की तरह काम कर रहा है। तो कृपया करके ऐसा नहीं होना चाहिए। अगर आप नया सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, अगर आपने एक महीने के लिए सॉफ्टवेयर की वजह से लोगों को इतना परेशान किया है, इतना ज़्यादा आपके कर्मचारी PF अधिकारी के कर्मचारी परेशान हो गए हैं, जहां पे वो रिक्वेस्ट लेटर लिख रहे हैं केंद्र सरकार को, तो अब अगर आप कोई नया सिस्टम लाएंगे तो कृपया करके उनमें ये कमियां मत छोड़िएगा जो आपके पुराने सिस्टम में कमियां हैं। तो अगर मेरी आप बात से सहमत हैं ज़रूर मुझे कमेंट में बताएं। मेरी वीडियोस को ज़्यादातर जो PF का काम करते हैं वो लोग देखते हैं, तो आप मुझे बताइए जो मैं बात कह रहा हूँ क्या इम्प्रैक्टिकल है, क्या ऐसा नहीं हो सकता है, क्या ऐसा बैंकों के अंदर नहीं होता है? अरे यार बैंकों के अंदर तो भाई साहब जितना आप महीने में क्लेम सेटल करते हो ना, उतना तो कई बैंक ऐसे हैं जो हफ्ते भर में करते हैं। जब बैंक वाले हफ्ते भर में उतना ही ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, बल्कि उससे ज़्यादा के ट्रांजेक्शन कर सकते हैं, तो आप PF ऑफिस होने के नाते आप अपने आप को दुनिया की सबसे बड़ी संस्था कहते हो, तो दुनिया का सबसे अच्छा सिस्टम तो आपके पास होना चाहिए ना। तो कृपया करके PF अधिकारी जो टॉप लेवल पे PF अधिकारी बैठे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि कृपया करके आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए, और कृपया करके केंद्र सरकार में अगर आपकी कोई नहीं सुन रहा है तो कृपया करके उनके पीछे लग जाइए। अगर आप अपना मैं जो पर्टिकुलर हमारे टॉप लेवल पे जो मैडम हैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा कि कृपया करके मैडम आपका जो भी टेन्योर होगा, मेरे हिसाब से आपका टेन्योर मे भी कंप्लीट होने वाला होगा, क्योंकि दो तीन साल से तो मैं आपको देख रहा हूँ आप पद पे बने हुए हैं, तो आपका ये बेस्ट कंट्रीब्यूशन होगा epfo संस्था के लिए कि आप epfo संस्था के लिए एक ऐसा आईटी सिस्टम डिज़ाइन कीजिए जहाँ पे जो क्लेम्स हैं उसे ऑटोमेशन में कर दिया जाए, जिसकी वजह से ना केवल आपकी संस्था के एम्प्लॉयज़ का फ़ायदा होगा बल्कि जो लाखों pf मेंबर्स हैं जो हर महीने लाखों फॉर्म्स भरते हैं उनका क्लेम फॉर्म जल्दी प्रोसेस हो जाए। तो ज़रूर मुझे फीडबैक दीजिएगा कि जो मेरा जो मेरे सजेशंस है, जो मेरा ओपिनियन है वो आपको कैसा लगा है। मिलते हैं आपसे किसी और इन्फॉर्मेशन भरी जानकारी में। इस वीडियो में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।